सो गाइस ये है मेरी C B R one fifty R जो कि मैंने इसे दो साल पहले लिया था। और बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन रहता है कि ये सी बी आर डिसकंटिन्यू क्यों हो गई थी। सो, आज इस ब्लॉग में मैं बताने वाला हूँ आपको कि ये बाइक क्यों डिसकंटिन्यू किया गया था इसे और कितनी रिलायबल है ये बाइक। तो चलो बताता हूँ।
So hey guys welcome back to my new vlog. So guys आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये सब चीज़ जो मैंने आपको बताया। और ये रखी भाई अपनी गाड़ी, सुंदर सी, प्यारी सी और बहुत ही बढ़िया लग रही है भाई, ब्लैक बीस्ट लग रही है, ब्लैक एंड वाइट चेस खेल लो इससे। और यहाँ पर पानी वानी देख रहे हो कितना भर गया है यहाँ पर, भयंकर ज़्यादा। तो आज मैं बताता हूँ आपको कि ये वाली जो गाड़ी है ना C B R one fifty R क्यों डिसकंटिन्यू हो गई थी। तो सबसे पहले भाई देखो, ये जो गाड़ी ना बहुत ही रिलायबल है, हैं। और जब ये आई थी मार्केट में तो 2012 में आई थी। तो 2012 में क्या हुआ कि आ, तीन चार साल चली, 2017 तक चली ये बाइक, सेल हुआ। और उसके बाद क्या हुआ, अचानक से बंद हो गई। फिर इसके बाद क्या हुआ, क्या है पूरी ये स्पोर्ट्स बाइक है, पूरी स्पोर्ट्स बाइक, मतलब एक जो इंजन होता है ना, एक स्पोर्ट्स बाइक जो चलाते हैं रेसिंग ट्रैक में, वही वाला इंजन प्रोवाइड करता है इसमें। और ऐसा इसका लुक भी बनाया है, देखो एकदम सेम कि भाई रेसिंग वेसिंग करने वाले थोड़ा टाइप बनाया है इसमें, पूरा स्पोर्ट्स ही लुक। तो हुआ क्या था सबसे पहले भाई कि 2012 और 2017 तक के बीच में ये बिकी बढ़िया गाड़ी भाई, दो दो टू फिफ्टी सेगमेंट की एंड वन फिफ्टी सेगमेंट की दोनों। उसके बाद क्या हुआ कि ये गाड़ी ना चेंजेस नहीं ला रही थी। आ, अब इसमें जैसे कि आर वन फाइव इसके बाद आई, आर वन फाइव थी पहले से ही मार्केट में। उसके बाद आर वन फाइव का क्या था कि वो नया जनरेशन के अपग्रेडेड लाती थी। इसके बाद वो अपग्रेड नहीं कर पा रही थी सी बी आर, सो इस वजह से ना उसको डिसकंटिन्यू करना पड़ा, क्योंकि ये जो इंजन दे रहा था आर वन फाइव का वो अलग ही दे रहा था, थोड़ा सा पावर एक्स्ट्रा दे रहा था, अपग्रेड करके दे रहा था पूरा। सो इस वजह से ना ये सी बी आर को लोग पसंद करना थोड़ा सा छोड़ दिए थे और कम करने लगे। इसके बाद जो उसकी सेलिंग है बहुत कम हो गई। अब चेंजेस नहीं लाएंगे तो भाई देखो ऑब्वियस सी बात है कि गाड़ी को लोग पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि जब अपन भाई नई चीज़ देखते हैं, कुछ भी नया फीचर्स देखते हैं, तो उसमें क्या सोचते हैं अपन कि यार नया चीज़ आया है, पुराना वाला क्यों यूज़ करना है, तो नया नए पे जाते हैं लोग। तो ये क्या चेंजेस नहीं कर रही थी सी बी आर, ना लुक्स में, ना ही इंजन में, ना किसी में, सो फीचर्स में भी नहीं कर रही थी, तो इस वजह से इसको डिसकंटिन्यू कर दिए। अब बाकी गाइस सेकंड हैंड ये मिल जाती है बाइक, अब पर जिसको भी लेना है तो पूरी रिलायबल बाइक बाइक है, बहुत ही बढ़िया गाड़ी भाई। जैसे मैं देखो कीचड़ वीचड़ में भी ले जाता हूँ, कोई इशू नहीं आता। अभी ये ऑफ रोडिंग वाले टायर्स नहीं लगे इसमें, ये देखो ऑफ रोडिंग वाले टायर्स नहीं लगे ना, अगर लग जाए तो भाई कहीं भी निकाल दो। और इसका जो सिटिंग पोजीशन है ना एंड माइलेज वाले सब ओवरऑल मिला के बहुत ही बढ़िया है, तो इस वजह से ना ये मार्केट में चली थी। उसके बाद कुछ टाइम बाद लोग इसको पसंद पसंद नहीं किए, क्योंकि आर वन फाइव टक्कर दे रही थी सबको लुक्स के मामले में एंड फीचर्स के मामले में। इसके बाद गाइस फिर आर वन फाइव बहुत ज़्यादा सेल होने लगी एंड उसके बाद उसको लोग पसंद भी करने लगे, अभी तक भी पसंद करते हैं उसको आर वन फाइव को। सी बी आर को ऑलमोस्ट बहुत कम लोग पसंद करते हैं, ऐसा मेरे को भाई मैंने देखा है, क्योंकि इसकी जो सेलिंग है कम हो गई। अब देखो जिसके पास भी ये बाइक होगी, जैसे मेरे पास है, तो मैं इसको कैसे रखता हूँ और मैं कैसे चलाता हूँ एंड मेरे को कैसे लगती है ये गाड़ी, सो ये मैं ही बता सकता हूँ। एंड जितनी कम रहेगी ये बाइक तो उतना ही लोगों का रिव्यू कम आएगा। और ऐसा नहीं है कि भाई इसका लुक्स ख़राब है, देखो बहुत ही बढ़िया लुक्स दिखता है इसका, देखो। एंड सीटिंग, पीछे की जो सीटिंग है वो भी बहुत बढ़िया है और चलाने में भी बहुत बढ़िया है एंड पावर ज़्यादा देती है भाई। अब देखो गाइस ये जो आर एस है and and N S two hundred है, तो उसको भी भाई ये कंपटीशन दे देती है अच्छा खासा और मतलब टक्कर में रहती है। ऐसा नहीं कि यार 150 सेगमेंट में तो भागती नहीं है, ऑलमोस्ट 150 सीसी की ना तो 150 की स्पीड में भागती है भाई ये बाइक। सोचो, मैंने पर्सनली भगाया है, सो मेरे को पता है। सो इसमें क्या था, क्या लिमिटर नहीं था पहले, पहले लिमिटर नहीं रहता था, अब लिमिटर आने लगा आर एस एंड सब में। लिमिटर अगर खोल दिया जाए तो जा सकती है आगे। अब लिमिटर आने लगा है हर बाइक में। इतने छोटा सीसी लगाते हैं two hundred one fifty six segment में, उसमें भी लिमिटर लगा देते हैं। अभी इसमें लिमिटर नहीं लगा तो कितना मज़ा आता है उसको चलाने में। ऐसा लगता है कि भाई यार 150 सेगमेंट की है तो भक्ति भी बढ़िया है, पावर भी बढ़िया है एंड इनिशियल में थोड़ा कम है पर आगे निकल जाती है बढ़िया से। सो, अब मैं बताता हूँ गाइस कि तो ये वाली जो बाइक है नई जनरेशन की तो कब आएगी, बहुत लोगों का सवाल रहता है। सो, हालांकि मैंने एक्सपेक्टेड देखा है कि 2025 में जून तक में आ जाएगी ये बाइक, ऐसा बताया जा रहा है 2025 में इंडिया में आ जाएगी, लॉन्च हो जाएगी। पर उसका भी भरोसा नहीं है कि आएगी कि नहीं आएगी, पर ऐसा लग रहा है कि यार एक उम्मीद है कि दो दो हज़ार पच्चीस में आएगी सी बी आर वापस से बैक होगी। सो मज़ा आ जाएगा भाई देखने में एंड चलाने में उसको, क्योंकि आर वन फाइव बहुत ही ज़्यादा चला चुके हैं यार। एंड आर वन फाइव इतना मतलब दिखती है हर रोड में। सी बी आर अब नई जनरेशन की आएगी फिर देखना भाई धमाल मचा देगी एकदम। पर हालांकि बहुत लोगों के पास है, ऐसा नहीं है कि ये गाड़ी है नहीं। इसकी रीसेल मतलब वही है यार, आ, करीबन पचास से साठ हज़ार रुपये में आपको मिल जाती है वन फिफ्टी आर, जो कि अच्छे कंडीशन में। फिफ्टी थाउजेंड तो मैंने मतलब ऐसा बोल दिया कि हाँ कंडीशन अच्छी नहीं होगी, पर सिक्सटी थाउजेंड में जाओगे तो अच्छी खासी कंडीशन मिल जाती है आपको C B R one fifty R की। एंड अब ये जो बाइक है ना बी एस फोर है, बी एस सिक्स का अब इंजन प्रोवाइड करने लगे हैं आर वन फाइव। एंड अब जो सी बी आर आएगी नई वाली उसमें भी बी एस सिक्स का इंजन रहेगा। मज़ा आ जाएगा भाई सच में, आए तो मज़ा आ जाएगा देखने में एंड चलाने में भी। सो अब इतना गैप था, देखो पहले एक्स शोरूम एक छब्बीस की आती थी और ऑन रोड एक पचास की आती थी, one lakh fifty thousand. And अब मान लो कि चलो भाई दो लाख दस हज़ार रुपये तक की मिल जाएगी आपको आ, ये वाली सी बी आर नई वाली नई जनरेशन की देखने को। सो, अब कब तक आती है यार, मैं भी वेट कर रहा हूँ उसको देखूँ एंड वीडियो बनाऊँ और चलाऊँ। अगर बाद में रहेगा तो भाई मेरा तो भाई एक सपना है बहुत ही बढ़िया कि six C B R six fifty लूँगा भाई मैं, ऐसा सोचा है मैंने। अगर इन फ्यूचर भाई अगर मैं अच्छे पैसे कमाता हूँ तो सिक्स फिफ्टी ले लूँगा, सी बी आर क्योंकि भाई सी बी आर मतलब होंडा जो है ना होंडा का इंजन ये मतलब बहुत ही रिलायबल है यार। मतलब बहुत लोग बोलते हैं, कमी कहाँ पर आती है? कुछ कुछ चीज़ों में, जैसे सस्पेंशन हो गया C B R six fifty का थोड़ा सा सस्पेंशन का दिक्कत आता है, ज़्यादा भी नहीं है, पर हाँ रिलायबल बहुत है भाई इसका इंजन। देखो अब इतना पुराना हो गया इसका इंजन, इसके बाद भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस देता है ये बाइक एंड माइलेज भी देती है। सो यही तो होता है भाई रिलायबल मतलब क्या होता है, हर चीज़ ओवरऑल देख के बोलते हैं कि रिलायबल है ये पूरा भाई। मतलब इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है एंड सिटिंग पोजीशन है और माइलेज है और भाई ऑफ रोडिंग में है, सो कोई भी इशू नहीं आता। ग्राउंड क्लियरेंस देखो कितना अच्छा खासा है भाई, कहीं भी कुदा दो इसको। सो गाइज ये था पूरा मतलब जो मैंने बताया आपको लॉन्च डेट एंड रिलायबल कितनी ये बाइक। और अगर आप सोच रहे हो कि इसको लेने को तो भाई डेफिनेटली ले सकते हो। और पार्ट्स का जो होता है ना कि नहीं मिलता, सो वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, पर जिसकी सिटी मिल जाए तो भाई बिल्कुल इसको ले सकते हो आप बाइक को। पर मेरा कहना है कि भाई देखो अच्छी सिटी में रह रहे हो ना तभी लो, नहीं तो मतलब बिल्कुल सी बी आर को, क्योंकि पार्ट्स नहीं मिलेंगे तो आप बहुत ही मतलब परेशान हो जाओगे। ये मच्छर। सो गाइस अब बहुत ही इंतज़ार है मेरे को लॉन्च डेट का, ये सी बी आर का, पर अभी एक्सपेक्टेड है आने में कितना टाइम लगेगा ये नहीं पता, पर देखते हैं यार। सब लोगों को है, जितने भी सी बी आर लवर है एंड होंडा से जो प्यार करते हैं भाई, सब लोग मतलब इंतज़ार कर रहे हैं, तो देखते हैं अब कब आती है। सो गाइस अब बारिश वारिश होने लगी यहाँ पर, तो मैं निकलता हूँ घर की ओर। सो, आप बताना कमेंट करके कैसे लगा ये वाला ब्लॉग, अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना। एंड गाइस ऐसे ही सपोर्ट बनाते रहो जिससे कि भाई मैं मोटिवेटेड रहते रहूँ। एंड uh, अभी मैं निकलता हूँ घर की ओर। सो, आप सबसे मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग पर, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching.